प्रंट्स आज हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिके जो है डिसशब्वांटेजिस इंडिरेक्ट पी दिस अपया गया है तो सबसे पहले डिसएडवांटिजह आप डिक्रसेव Regressive का मतलब हम पहले भी डिसकस कर चुक है कि जो अमीर है, गरीब है इन दोनों के बीच के अंदर जो distance होता है ये indirect taxes उसमें नहीं रखता यानि गरीबों से भी tax लिया रहता है और अमीरों से भी tax लिया रहता है So person is earning less than 2.25 lakhs per annum has not to pay income tax यानि जो कम earn करते है उनसे income tax यानि direct taxes नहीं लिया रहता A person earning the higher income has to pay more taxes and lower earned incomes that has to pay less taxes या no taxes उसको tax नहीं पे करना पड़ता direct taxes का जो system हमारा कुछ ऐसा है कि जो जादा earn करता है उसके उपर हम जादा taxes लिये जाते है और जो कम earn करते है उनसे taxes नहीं लिये जाते है लेकिन अगर बात करें direct taxes की so payment of income tax is discriminate between the rich and poor under the principle of equality central excise लेकिन the custom duty वेट एक्सेप्टा यह सारे ऐसे है कि जिसके अंदर आपको कोई discriminate किया गया है अमीर और गरीप को इसकी हिसाब से दिखा जाए तो does not make any discrimination between the rich and poor किसकी बात कर रहे है कि हम जो बात करें indirect taxes के अंदर indirect taxes के अंदर कोई discriminate नहीं किया किया a car owner has to pay at par with the daily wage earners in case of the payment of indirect taxes car owner हो या daily wage earner हो दोनों को एक जितना ही taxes pay करना पता है अबर purchase of the allible oil both we have to pay the uniform rate of bet दोनों को वेट भी पही करना पता है to pay the indirect taxes नी government भी उसके अंदर लायबल होती है नहीं कि एक department को दूसरे department को भी indirect tax pay करना पड़ता है if it is the government paying indirect taxes to itself that is one government department paying the indirect taxes to the other department but it is not in the case of the direct taxes direct taxes में सब कुछ नहीं होता उसमें discriminate किया गया है दूसरी चीज़ हमें बता रखे कि reduce the demand for the goods and service इससे क्या होता है कि जब भी कोई indirect taxes लगाया जाते है तो यह वो inclusive all taxes होता है जो prices market में अवलेबल होती है इससे क्या होता है कि जो भी product होती है उसकी जो price होती है वो बढ़ जाती है क्योंकि government उसके अंदर tax add कर दोते है so law of demand state that increase the price reduce the demand for goods and service indirect taxes always added the price of the goods and service हर एक बूट के अंदर indirect taxes add कि जाते है as a consequence demand for the goods and service reduce मांग कम हो जाएगी demand कम हो जाएगी it has to be observed that government gives the concessions or exemption in case of the indirect taxes to control inflation inflation को control करने के लिए exemption या concession होना चाहिए इंडरेक्ट टेक्सेज आर परसीव इनफलेश्ट नहीं यह क्या होता है कि इन मार्केट में इनफलेश्ट क्रिएट करने में इंडरेक्ट इक्स बहुट बड़ा उसका युगदान रहता है next topic जो है जिए इंडरेक्ट टेक्सेज इंक्रीज इंक्रीश इन दे सब्सक्राइब कि आप उसको जो है बनाने की कॉस्ट है सब्सक्राइब तो उसके उपर टैक्स लग जाएगा अगर टैक्स लग गया तो जहां से भी पर्चेस करते हो वह बनाके देगा तो मट्रील के उपर जाएगी अगर आप इंडिया से खरीते हो तो भी आपकी उसकी जो प्राइज होगी और आपको पेगा पड़ेगा इंडिरेक्ट टैक्स क्या करता है कि प्रोजेक्ट कॉस्ट बढा देता है यहां लिखा ह एक प्रोजेक्ट रिखॉएट्स अप्लांट टैने मेशिनरी लाँ मेशिनरी एंड अगर डॉमेस्टिक है आपको सेंट्रल एक्साइज एक्साइज इपकरना पड़ेगा लिखा और रामिट्रियल एक्साइज न लुटेज और अब अबव देसे it is required more finance for the payment of Indoor package it's的時候 there is indirect taxes increase the total cost of the project wanna Liberal protections to the local industry the government of India protect the Indian industry's manufacture specific product by the leaving the अगर इंडिया में बन रही है तो गवर्मेंट क्या करेगी जो इंडियन इंडेस्ट्री को प्रोटेक्शन मिल जाए यहां की सस्ती कीमते वाली प्रोड़क्ट हो और फॉरिंड से जो आए वह महिंगी हो जाए तो इस तरह से गवर्मेंट क्या करती है फिर एंडियन इंडेस्ट्री को प्रोटेक्ट करती है इंपॉर्टेट प्रोडुक्स बिकम कोस्ली एस कमपार्टू शुके प्रोडुक्ष से एथी चीज कम्पारेंटिवली चीपर है तो इसके वड़े से वह अपने आप में ज्याददा एन जीशाल आते और वह बोट कि हुआ नहीं करते हहे दो फिल्णा मयस्ट कोष्ट कि मुझत हुआ हुआ चाहि नहीं कर देखो कि क्या हुआ धुटतम्हा टो मुठी नहीं कि एड़ेमस्ट को लूक की और माराइट जो टॉपिक आज का था उसके बारे में हम दें डिसक्स किया जो लिमिटेशन से इंडिरेक्ट एक्सेस की यहां पर थोड़े बहुत क्वेश्चन से जो पूछे जा सकते हैं जैसे कि एक क्वेश्चन है एक्स्पेंड एनिफाइप पॉइंड टेक्स बिट्विन डिरेक्ट सब्सक्राइब पूछे लिए तो इडवांडिरिस ऑफ इंडिरेक्ट टैक्सीज है और डिश्गार नेक्स टॉपिक जो है हमारा इंट्रोडक्शन साफ जी उसके बारे में हमें डिसकास करेंगे भाई और नइस दे